अब आज वेलकम टी यूर फेविट चैनल अर्बन विस्की आज हम अपने चैनल की फर्स्ट एवर विस्की कॉमपरीजन वीडियो करने वाले हैं और ये वीडियो अपने आप में ही एक यूनिक वीडियो होने वाली है क्योंकि आज हम कॉमपेर करेंगे दी आल न्यू सिगने प्रिमियर गरेंड विस्की और ये इंडिया में यूट्यूब पर फर्स्ट वीडियो होगी जहां पर इन दोनों विस्की को कमपेर किया रहा है वीडियो बहुत इंट्रस्टिंग होने वाली है फ्रेंड्स वीडियो को पूरी देखिएगा बिल्कुल भी स्किप मत क्योंकि यहां पर आपको only liquor based content देखने को मिलता रहता है काम और वीडियो अच्छी लगे तो इस वीडियो को like जूर कीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए तो चलिए शुरू करते हैं आज की वीडियो सबसे पहले मैं आपको बता दूँ कि इन दोनों इसकी का full and detailed review अगर आप इंट्रेस्टेड हैं उन वीडियो को देखने के लिए तो आपके लिए लिंक उपर आई बटन में मिल जाएगा आप इस वीडियो के बाद उन वीडियो को भी enjoy कर सकते हैं काफी detailed में इनके reviews बनाए किया गया है और यही इनकी bottles के साथ भी किया गया है only इनके labels का difference है अगर इनके labels को हटा दिया जाए तो आप अपनी whisky को पहचार ही नहीं सकेंगे कि कौन सी whisky कौन सी है तो चलिए इन whisky को अब पोर करते हैं फिर करते हैं आगे की बातें तो इन दोनों ही whisky's को पोर करके मैंने bottles की side by side रख लिया है तांकि कोई confusion नहों तो चलिए अब बात करते हैं इनकी कुछ similarities and then कुछ differences के बारे में similarities की अगर बात करें तो ये दोनों ही bottles 750 ml की हैं और इन में 42.8% volume by volume अलको स्टेंड देखने को मिलेगी with 75 proof लेकिन यहां से इनके differences शुरू हो जाते हैं signature rare aged whisky का लुध्याना पंजाब में price है 900 रुपीज और चंडीगड में ये आपको 700 रुपीज में मिल जाएगी और signature premier grain whisky का लुध्याना पंजाब में price है 1000 रुपीज और चंडीगड में ये आपको 750 रुपीज में आपको मिल जाएगी और अब बात करते हैं इनके blends के बारे में signature rare aged whisky के blend में आपको देखने को मिलेगी imported scotch whisky, aged Indian marts and grain spirits और इसमें 3 grain whisky का भी use किया गया है जो बनती है wheat, barley and rice से और अगर बात करें signature premier grain whisky की और इस whisky में आपको 10 imported scotch whisky का use किया मिलेगा with aged Indian marts and finest grain spirits इन दोनों ही whisky में 150A artificial color का use किया गया है लेकिन इन दोनों ही whisky में कोई भी artificial flavor का use नहीं किया गया है जो की बहुत ही बढ़िया बात है signature rare whisky को bottle किया गया है S.A.S. नगर महाली पंजाब में और signature premier grain whisky को bottle किया गया है खासा district Amritsar पंजाब में तो चलिए अब करते हैं इन whisky's को nose और देखते हैं इन में क्या क्या difference है सबसे पहले देखते हैं इनका color comparison अगर इनके color की बात की जाए तो एकडम exact same color है amber color की दोनों whisky's आपको देखने को मिलेंगी और अगर इन whisky's की bodies की बात की जाए तो दोनों ही whisky's आपको medium body की देखने के मिलेगी पिल्कुल भी कोई difference यहां तक तो नहीं लग रहा है तो चलिए सबसे पहले nose करते हैं signature rare whisky को और देखते हैं कैसी लगती है सबसे पहले बहुत ही smooth है nose के उपर आपको बिल्कुल भी alcohol warmth नहीं आएगी इस whisky में से बहुत बढ़िया आपको dry fruits के aromas आएंगे इसमें से बहुत ही nutty feel हो रही है मुझे और साथ में honey भी मुझे feel हो रहा है और एक बात मैं आपसे share करना चाहता हूँ मैंने इस whisky से और भी बढ़िया whisky's को भी nose किया है और इससे हलकी whisky को भी nose किया है लेकिन जो nutty flavor इस whisky में से आ रहा है वो कैसी whisky में से मुझे नहीं मिलता और जब भी मैं इस whisky में उस nutty flavor को feel करता हूँ न तो मेरे मुझे पान ही आ जाता है अगर आपके साथ भी ऐसा होता है किसी whisky को लेके तो आप मेरे साथ ज़रूर share कीजिएगा इसके इलावा हलकी सी मुझे smoky feel हो रही है तो चलिए अब करते हैं signature premier grain whisky को nose और देखते हैं वो कैसी लगती है थोड़ा सा मैंने अपनी skin को यहाँ पे nose कर लिया है ताकि मेरे जो nose sense है वो थोड़ी balance हो जाए तो चलिए अब करते हैं signature premier grain whisky को nose यह whisky भी काफी smooth है लेकिन इसमें आपको थोड़ी सी alcohol warmth मिलेगी इसका मतलब यह नहीं है कि यह कोई harsh whisky है यह भी बहुती smooth है लेकिन हलकी सी alcohol की warmth आपको feel होगी और जैसे कि signature rare whisky में से मुझे dry fruits feel हो रहे थे इस whisky से मुझे fruits का aroma आ रहा है काफी बढ़िया इस whisky में से आपको vanilla के notes मिलेंगे और honey भी आपको बढ़िया feel होगा इसके इलावा आपको हलकी सी sweetness मिलेगी और थोड़ी woody भी feel होगी तो चलिए अब करते हैं इन्हें taste और देखते हैं यह taste में यह कैसी लगती है कि अब बहुत ही स्मूथ है पीने में यह आपको हलकी सी टंग पर टिकलिंग होगी लेकिन अलकोहल की वाम्त आपको काफी देर बाद feel होगी जी हां ड्राइ फ्रूट्स का बहुत अच्छा फ्लेवर आ रहा है और उसके बाद इसका फ्लेवर नठी फ्लेवर में चेंज हो रहा है काफी बढ़िया आपको spiciness feel होगी इस विस्की में और end में आपको एक burnt wood जैसे आपको smokiness आएगी जो signature विस्की से आप expect करते हैं तो चलिए अब signature premier grain विस्की को टेस करते हैं लेकिन उससे पहले palette को थोड़ा clear कर लेते हैं water से ताकि इसके notes भी हमको अच्छे से समझ लिया है बहुत different है यह विस्की signature rare विस्की से आप आसानी से बता पाएंगे कि यह कोई और विस्की है signature rare विस्की यह नहीं है बहुत अच्छी आपको एक different spiciness मिलेगी इस विस्की में काफी बढ़िया लग रही है एक fruity flavor आपको मिलेगा इस में से और vanilla भी आपको काफी बढ़िया इस विस्की में से feel होगा honey मिलेगा sweetness मिलेगी आपको morse की और grains का भी बहुत बढ़िया flavor आपको मिलेगा लेकिन अगर मैं इसको smokiness की बात करूँ तो इस विस्की में मुझे हल्की सी end में PT smoke मुझे मिल रही है बिल्कुल हल्की सी जो की rare विस्की में आपको burnt book जैसी smokiness feel होती है इस विस्की में आपको थोड़ी सी PT विस्की PT smoke आपको मिलेगी इसको check कर लेते हैं कि इसमें कैसी smoke है और इस विस्की में कैसी जी हाँ definitely बहुत change है smoke में इसमें आपको burnt wood जैसी smoke मिलेगी और इस विस्की में आपको हल्की सी PT smoke देखने को मिलेगी अगर मेरा आप experience पूछे इन विस्की के साथ तो यह दोनों ही विस्की मुझे बहुत पसंद आई हैं काफी अलग नेचर है इन दोनों विस्की का लेकिन signature प्रीमियर विस्की की finish में आपको एक creamy texture फील होगा और जैसे कि मैंने बताया कि यह दोनों विस्की डिफ्रेंट नेचर की है जैसे कि signature rare में आपको dry fruits nutty और smoky flavor आपको मिलता है और वह signature प्रीमियर में आपको vanilla honey थोड़ी sweetness और थोड़ी spiciness और pretty smoke आपको मिलेगी अगर आप एक ऐसी विस्की चूज़ करना चाहते हैं जिसमें थोड़ा सा smokiness हो थोड़े dry fruits भी और थोड़ा nutty flavor हो तो आप जाए signature rare की और अगर आप ऐसी विस्की ढूंड रहे हैं जिसमें आपको vanilla sweetness और थोड़ी सी एक spiciness और आपको एक greeniness feel हो तो आप signature premier की और जा सकते हैं बट अगर आप सोच रहे हैं कि company only flavors के difference के लिए आप से 100 रुपिज extra charge कर रही है तो ऐसा बिलकुल नहीं है क्यूंकि signature प्रीमियर विस्की में scotch whisky की ratio जो है ज्यादा होगी signature rare के comparison में बट एक बात तो आज के comparison से साबित होती है कि दोनों whisky को ही बहुत different बनाया गया है और company बहुत smartly अपने consumers को target कर रही है इस budget segment में तो यह थी आज की comparison video the all new signature rare age whisky and the all new signature premier grain whisky कैसी लगी आपको video मुझे comment में जरूर बताइएगा आप अपने opinions suggestions and experience भी share कीजिए मेरे साथ नी चेक्मेंट बॉक्स में और किस whisky का review और comparison देखना चाहते है ये भी बताइए अगर आपने इन whisky को try किया है तो आपको कौन सी whisky इनने से पसंद आई और क्यूं आप मेरे साथ नी चेक्मेंट बॉक्स में जरूर share कीजिएगा और अगर आपने अभी तक चैनल को subscribe नहीं किया है तो please चैनल को भी subscribe कीजिए वीडियो को like भी कीजिएगा और जाद से जादा share कीजिएगा वीडियो को यहां तक देखने के लिए आप सब का thank you तो मिलते हैं अगली वीडियो में किसी new product के साथ तब तक आप खुश रहिए drink smart and responsibly पियो करो मौजा और लोग निजारे cheers झाल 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 झाल